असलाम अलेकुम कैसे हैं यह हमारे एक बुद्रूग है और इनका पर टोटा हुए आप देखें यह कैसे टोटा था पैर गाड़ी वाला कितने महीन होगे नो दस महीने नो दस महीने से पैर इनका और हमने इनको ओफर दिया है हमने इनको फ़र दिया है कि हम आपका प्रिशन हमों घृशन है मु तर आएंगे लेकिन चलने को त्यारी नहीं है क्यों तयार नीगों अप आप अपनी हालत पागल हो नहीं आप एक समझदार इंसानों मैंने पहले आप से बात कि थी अगर आप अपरेशन कराना चाहते हो तो मैं आपका अपरेशन करा दूगा क्या बोलते हो कराई आई ओपरेशन नहीं देखो ऑपरेशन हो जाएगा जिंदगी दुबारा से चल जाएगी तुम्हारे कब तक ऐसे रहोगे पागलों की तरह अचा ऐसे जिन्दे को जाननी है र तो आप क्यों तैयार में हो रहे हैं दर लगता है तुम्हाई जिन्देगी तो ठीक हो जाएगे ना कोई कुछ करेगा कोई सी आएगा कोई सी आएगा कोई कुछ करेगा अजिन्देगी तो एसे होता ना कि तरते हैं वहीं किया थे कोई सी घुसरेगा कुछ करेगा लेकिन हमने इनको उपर दिया है और काया है रिक्वेस्ट भी कि मैंने पिसले तीन चाह महेने से मैं इनको रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि अब आप ये कर लो और ते वह कि क्या जिन् आपके बास में ठीक है मैं फिर आउंगा अगर आपको ऑपरेशन कराना है ना तो मुझे बदाईएगा इनको कहा कि अपने जिन्दगी बहतर बन जाएगी आपकी आप ऑपरेशन करा लीजिए लेकिन ये है अपनी जिन्दगी पने किस हाल में जीना चाहते हैं और ये बताते हैं कोई है ने कोई बचा नहीं हो सकता है कोई बचा हो इन्हें ना रखता हो लेकिन इनकी जिन्दगी बहुत ही बत्तर हो चुकी है गाज़ेबाद में रहते हैं और मैंने इनको बहुत दफ़ा कोशिश की कि मैं इनको इनका ऑपरेशन करा सकूँ अपने का करूए आप इडर गाला जार शेर किज़ेगा अगर आपको अच्छा लगता है कि मेरे काम अच्छा है और ये काम और लोगों तक जाना चाहिए और लोग भी देखें और इस काम से सबक लें सीख लें और अपने आसपास देखें का ऐसे तमाम लोग मिलेंगे आपको ऐसे बहुत लोग मिलेंगे जिनको आपकी मदद की जरूरत है तो ऐसे लोगों की हेल्प कीजिए ऐसे लोगों की मदद कीजिए